केम छो गुजरात। तो मैं अरुण शर्मा आपका स्वागत करता हूँ MDAC Academy में। और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class eighth chapter second of maths linear equation in one variable. Linear equation in one variable ये हमारा क्वेश्चन है और ये हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आ, देखो, सबसे पहले LINEAR EQUATION को समझने के लिए हमें पता होना चाहिए कि एक्सप्रेशंस क्या होते हैं, इक्वेशंस क्या होती हैं। हमने पिछली क्लासेस में पढ़ा हुआ है कि एक्सप्रेशन, इक्वेशंस, इनको किस तरह फर्दर डिवाइड किया गया है या फिर ये सब चीज़ें क्या होती है, एक बार उनका रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि नंबर्स क्या होते हैं। जो भी नंबर्स हमें गिवन है, जो भी हमें पता है, वो सारे जिन्हें हम एक्सप्रेस कर सकते हैं, जैसे एट हो गया, सेवन हो गया, नाइन हो गया, कोई सा भी नंबर हो गया, वो क्या कहलाते हैं हमारे कांस्टेंट, जिनकी वैल्यू हमें पता होती है। जितनी भी नंबर्स है, सपोज करो ए है और ए मैंने कह दिया टू है, तो यहाँ पे ए की वैल्यू मुझे पता है, है ना। तो ए यहाँ पे क्या हो जाएगा, मेरा कांस्टेंट हो जाएगा। यहाँ पे मैं ए को क्या कह सकता हूँ, ए इज इक्वल्स टू क्या है, कांस्टेंट है, है ना। अब यहाँ पे एक टर्म आती है जिसे हम क्या कहते हैं, वेरिएबल। वेरिएबल, वेरिएबल कहते हैं। वेरिएबल क्या होता है भाई? वेरिएबल वो चीज़ होती है, इसका मतलब होता है कि जो वेरी कर रहा है, जो बदल रहा है बार बार, वो वेरिएबल कहलाता है। वेरिएबल का मतलब है जो बार बार कंटिन्यूसली चेंज हो रहा है मेरा, वो मेरा क्या कहलाएगा बेटा, वेरिएबल कहलाएगा। जैसे कि कोई भी, और वेरिएबल्स को रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या है, जो अल्फ़ाबेटिक वर्ड है इंग्लिश के, उनसे इन्हें रिप्रेजेंट करते हैं। टी हो गया, यू हो गया, वी, डब्ल्यू, ए, बी भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो है इसकी वैल्यू डिफाइंड नहीं होती है। अब मैंने आ, <clears throat> कुछ भी लिख दिया, सपोज करो मैंने लिख दिया एक्स टू एक्स, यहाँ पे टू एक्स लिख दिया, यहाँ पे जो टू है वो तो क्या है बेटा, जो टू है वो क्या है, कांस्टेंट वैल्यू है, और जो एक्स है वो क्या है, वेरिएबल वैल्यू है। ठीक है, ये हमें पता होना चाहिए कि वेरिएबल और कांस्टेंट में क्या डिफरेंस है, वरना हम बार बार वहीं कंफ्यूज होते रहते हैं कि वेरिएबल क्या होता है और कांस्टेंट क्या होता है। तो जो भी हमें नंबर डिफाइंड है या फिर हमें बताया गया है, सपोज करो यहाँ ए एक्स लिखा होता और कह दिया होता है क्वेश्चन के अंदर ए इज इक्वल्स टू क्या है, टू है, तो यहाँ पे ए होता डिफाइंड, तो ए को हमें क्या कहता, कांस्टेंट, और एक्स क्या करता, वेरी करता, वेरिड। तो एक्स क्या होता है यहाँ पे, वेरिएबल होता है। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब देखो बच्चे, एक्सप्रेशन, दूसरी टर्म टर्म आती है हमारे पास एक्सप्रेशन।
एक्सप्रेशन क्या होता है? जब भी मैं टू एक्स प्लस वन ऐसे लिखता हूँ या फिर इस तरह से किसी भी चीज़ को रिप्रेजेंट किया, plus three, four Z plus nine, इस तरह से नंबर्स और वेरिएबल्स को एक साथ रिप्रेजेंट करना, लिखना हमारा क्या कहलाता है? एक्सप्रेशन कहलाता है, जिसके अंदर कांस्टेंट और वेरिएबल को किसी भी ऑपरेशन के साथ, जब भी दो नंबर्स के बीच प्लस या माइनस, मल्टीप्लाई, डिवाइड कोई सा भी साइन आता है, उसका मतलब क्या होता है बेटा? वो ऑपरेशन कहलाता है। यहाँ पे प्लस एडिशन का ऑपरेशन कर रहे हैं। ऑपरेशन करना मतलब कोई आ, हम सपोज करो किसी आ, कोई काम करने जा रहे हैं तो कोई ऑपरेशन करने जा रहे हैं, ऐसा कहते हैं ना, आ, या फिर कोई वर्क किया जा रहा है तो ऑपरेशन किया जा रहा है कोई, तो वो हमारा क्या कहलाता है? ऑपरेशन कहलाता है, है ना। उस तो वेरिएबल, कांस्टेंट और नंबर प्लस ऑपरेशन के साथ अगर फॉर्म किए जा रहे हैं तो वो मेरा पूरा क्या कहलाएगा बेटा? एक्सप्रेशन कहलाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे थ्री वाई प्लस थ्री आपस में मिलके क्या बना रहे हैं? एक एक्सप्रेशन बना रहे हैं, ठीक है। फोर जेड प्लस नाइन क्या मिलके बना रहे हैं? एक्सप्रेशन बना रहे हैं आपस में मिलके। इसी तरह अगर मैं आगे की तरफ बढ़ूँ तो यहाँ पे क्या देखेंगे, हमारे पास एक चीज़ आती है, एक टर्म आती है इक्वेशन। इक्वेशन इक्वेशन और एक्सप्रेशन में क्या फ़र्क है, पहले उससे पहले वो जानने के लिए क्या देख लेते हैं कि जब भी मैंने कोई एक्सप्रेशन लिखा, सपोज करो मैंने ये एक्सप्रेशन लिखा, इसे अगर मैं कहूँ तो ये क्या कहलाएगा मेरा? कांस्टेंट कहलाएगा बेटा। ये मेरा क्या कहलाएगा? वेरिएबल कहलाएगा। अगर मैं कहीं भी तुमसे पूछूं कि कांस्टेंट क्या है, वेरिएबल क्या है, तो तुम्हें पता होना चाहिए बच्चे, है ना। तो ये हो जाएगा मेरा वेरिएबल, ये हो जाएगा कांस्टेंट। ये पूरा मिलके क्या कहलाता है? एक टर्म कहलाता है। क्या कहलाता है बेटा? टर्म। एक क्या कहलाते हैं? ये टर्म कहलाते हैं, ठीक है। ये भी एक टर्म है, लेकिन यहाँ पे वेरिएबल नहीं है, यहाँ पे सिर्फ कांस्टेंट गिवन है, तो भी वो टर्म कहलाएगी। लेकिन ये आपस में मिलके क्या कहलाते हैं बच्चे? टर्म कहलाते हैं, है ना। अब आते हैं हम इक्वेशन पे, है ना। इक्वेशन, क्योंकि हमारा यहाँ टॉपिक क्या है? LINEAR EQUATION। ये तो लीनियर वेरिएबल है, है ना। लीनियर्स का मतलब क्या है बेटा? लीनियर का मतलब है जहाँ पे हमारा जो वेरिएबल है, ये वेरिएबल समझ में आ गया, जो हमें नॉट डिफाइंड है, जहाँ पे जो वेरी कर रहा है, जो वेरिएबल है वो क्या हो रहा है, उसकी जो एक्सपोनेंट या पावर है वो क्या दे रखी है, पिछली क्लासेस में पढ़ा ना सेवन्थ में एक्सपोनेंट पावर क्या होती है, तो एक्सपोनेंट और पावर क्या दे रखी है, वन दे रखी है, वन, ठीक है, क्या दे रखी है, वन दे रखी है। तो वो मेरा क्या कहलाएगा, LINEAR EQUATION। लीनियर, ये लीनियर एक्सप्रेशन है बेटा अभी, है ना, इक्वेशन नहीं है। इक्वेशन और एक्सप्रेशन में अभी डिफरेंस हम समझेंगे कि इक्वेशन और एक्सप्रेशन में डिफरेंस क्या होता है। अगर मेरा कोई भी एक्सप्रेशन, सपोज करो six is equals to nine, ऐसे दे दिया गया। यहाँ पे क्या इक्वल्स टू का साइन आ गया ना, तो ये इक्वल्स टू का साइन ये डिफाइन कर रहा है कि जो एक्सप्रेशन है वो इक्वल्स टू में आ गया तो ये हमारी एक इक्वेशन बन जाएगी। किसी भी एक्सप्रेशन को इक्वल्स टू की फॉर्म में ऑपरेशन करते हुए रिप्रेजेंट करना मेरा इक्वेशन कहलाता है। इक्वेशन में लिखने की ज़रूरत क्यों पड़ी भाई? जब भी आ, यहाँ पे जो x वेरी कर रहा है, अगर मुझे उसकी वैल्यू डिफाइन करनी है या वैल्यू फाइंड करनी है आ, तो हम क्या करते हैं बेटा, एक्सप्रे इक्वल्स टू का इक्वेशन का यूज़ करते हैं, ठीक है। ये हमें एग्जाम में आ, पूछा जा सकता है कि एक्सप्रेशन और इक्वेशन में क्या डिफरेंस हो सकता है, आप याद रखिएगा। इसके बाद अगर हम और आगे चलें कि सर लीनियर ये है, तो अगर मेरे पास ये इक्वेशन आ गई कि x square plus two x plus six is equals to nine, ये मेरे पास आ गई, क्या सर ये वाली इक्वेशन भी मेरी LINEAR EQUATION होगी बेटा? नहीं, यहाँ पे ये LINEAR EQUATION नहीं होगी, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है बेटा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो हमारा x है उसकी मैक्सिमम पावर डिग्री जो कहते हैं हम, मतलब इस इक्वेशन में x की जो मैक्सिमम पावर होती है वो क्या कहलाती है बेटा? डिग्री कहलाती है। हमने पिछली क्लासेस में बहुत अच्छे से रच रच के पढ़ा है इसको, तो आप भी यहाँ पे रच रच के ध्यान दो। देखो बेटा, x की पावर क्या है? हाईएस्ट टू है, है ना, तो वो क्या होगी? क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अगर x की पावर जैसे कि यहाँ पे इस इक्वेशन में गिवन है वन है, तो वो मेरा क्या होता? LINEAR EQUATION। ये हमारी जैसे कि LINEAR EQUATION यहाँ पे डिफाइन की गई है, वैसे ही यहाँ पे भी LINEAR EQUATION होती। अब यहाँ पे आप देखो तो ये आपस में मिलके क्या बना रहे हैं, एक टर्म बना रहे हैं, ठीक है। और ये क्या, ये भी एक टर्म होगी, ये भी एक टर्म होगी, ठीक है। इस टर्म में अगर मैं कहूँ, ठीक है, x क्या है? वेरिएबल है, टू क्या है, इसका कोशेंट है, कोशेंट है, ठीक है। X क्या है, इसका कोशेंट है। देखो बेटा, x क्या है, वेरिएबल है, टू क्या है, कोशेंट है इसका, ठीक है। ये बात समझ में आ गई आपको, वेरी गुड। अब हम थोड़ा और फर्दर इसको समझने के लिए आ, आगे बढ़ते हैं कि हमारे एग्ज़ाम में किस तरह से क्या पूछा जाने वाला है, क्या इक्वेशंस आने वाली हैं, किस तरह से इन्हें सॉल्व करना होता है। आ, तो पहले तो आप मुझे बताएँ कि वेरिएबल और कांस्टेंट में डिफरेंस जानने के बाद अगर मैंने आपकी एग्जाम में लिख दिया कि three x minus one given है, इसको सॉल्व करके बताओ, क्या इसको सॉल्व कर सकते हो?
नहीं बेटा, इसे सॉल्व नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि इसमें सॉल्व करने का मतलब है कि x की वैल्यू फाइंड करने के लिए वो मुझसे पूछ रहा है एग्जामिनर कि बेटा एक काम कर, x की वैल्यू फाइंड करने बता। लेकिन हम x की वैल्यू कब फाइंड कर पाएंगे? जब ये जो एक्सप्रेशन गिवन है हमें ये इक्वेशन की फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाएगा, जैसे कि three x minus one is equals to five के दिया गया, मुझे ऐसा दे दिया। तो अब मैं जाके इस क्वेश्चन को इजी वे में कन्वर्ट करके सॉल्व कर सकता हूँ बच्चे। लेकिन अगर मैं डायरेक्टली इसको सॉल्व करना चाहूँ तो वो पॉसिबल नहीं है अभी करंटली मेरे लिए। क्यों? क्योंकि वो मुझे कहीं ना कहीं से रोक देगा, अटका देगा कि वो वाला क्वेश्चन नहीं हो पा रहा है, है ना। तो हमें इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए लीनियर पेयर इक्वेशन की ज़रूरत पड़ेगी, ना कि लीनियर एक्सप्रेशन की। हमारा चैप्टर ही वही है ना, linear equation in one variable. अच्छा, वन वेरिएबल का क्या मतलब है बेटा? वन वेरिएबल का मतलब है कि सिर्फ वन वेरिएबल आ रहा है। कभी-कभी आपने कुछ इक्वेशंस ऐसी दे रखी होगी, three x plus two y plus three z plus W, ऐसा कुछ दे रखा है, है ना। तो ये मान यहाँ पे जो हमारे वेरिएबल्स आ रहे हैं, यहाँ पे बहुत सारे वेरिएबल्स आ रहे हैं, तो इस तरह की इक्वेशन को सॉल्व करना अभी हमने नहीं सीखा है। अभी हमने क्या सीखा है बेटा कि linear equation with only and only one pair हो हमारे पास, क्या linear equation with one pair, जैसे कि थ्री वन वेरिएबल हो, है ना, one variable three x plus one. यहाँ पे LINEAR EQUATION है, मतलब x की जो पावर आ रही है वो हाईएस्ट डिग्री जो आ रही है इस इक्वेशन की हाईएस्ट डिग्री जो आ रही है वो क्या आ रही है, वन आ रही है, मतलब ये लीनियर हुआ और वेरिएबल एक आ रहा है, तो ये क्या हो गया, ये क्या हो गया बेटा, वन वेरिएबल हो गया, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ने पे हमें पता चलेगा कि एक्सप्रेशंस को सॉल्व कैसे करना है। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं आपका वेरिएबल इन वन साइड, है ना, variable in one side. Variable अगर एक साइड में गिवन है तो उसे सॉल्व कैसे करेंगे। सपोज करो मेरे पास कोई इक्वेशन गिवन है two x minus three is equals to, क्या कह दिया मुझसे उसने कि two x minus three is equals to क्या है बेटा, सेवन गिवन है मेरे को, ठीक है। इसको सॉल्व करके बताना है आपको कि इसका आंसर क्या होगा। अब मुझे क्या करना है, जब यहाँ पे प्लस थ्री, इसको सॉल्व करने के अलग-अलग बुक्स में, अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग मेथड्स दिए गए हैं, लेकिन हम जो समझने वाले हैं उस पर ध्यान देंगे, गौर करेंगे कि two x minus three is equals to seven given है ना, तो मैं क्या करता हूँ, प्लस थ्री जो, माइनस थ्री जो है उसे उसे इक्वल्स टू के उस तरफ ले जाता हूँ। जब भी ऐसा करते हैं हम तो क्या होता है बेटा, ये माइनस जो होगा वो इक्वल्स टू के उस तरफ जाके किसमें फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस फॉर्म में, है ना। जैसे कि two x is equals to seven plus three, ठीक है, इन दोनों को ऐड किया बेटा कितना आया, टेन, सिंपल। अब जब यहाँ पे मल्टीप्लाई में दिया हुआ है ना, तो ये जब इक्वल्स टू के उस तरफ जाएगा, ये टू एक्चुअल में एक्स से मल्टीप्लाई हो रहा है बेटा, यहाँ याद रखना, है ना, तो ये इक्वल्स टू के उस तरफ जाएगा तो इसका साइन चेंज हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई किसमें चेंज होता है बेटा, डिवाइड में, तो डिवाइड में चेंज हुआ। आंसर क्या है मेरे पास, फाइव। जो भी अगर सपोज करो यहाँ माइनस है, माइनस इक्वल्स टू के उस तरफ जाएगा तो इसका उल्टा साइन देगा, जो कि क्या होता है, प्लस होता है। ऐसे ही यहाँ पे मल्टीप्लाई था, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे थे, है ना, टू एक्स ऐसा लिखा हुआ आ रहा है तो इसका मतलब क्या है, ये आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं बच्चे। तो टू उस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई का अपोजिट क्या होता है, डिवाइड होता है, तो डिवाइड हो जाएगा, ठीक है बेटा। ये वाली तो एक चीज़ हो गई इनको सॉल्व करने की। कुछ बुक्स में वो मेथड भी जान लो, मेथड तो क्या यही तरीका है, लेकिन उसको लिखने का मेथड कुछ अलग है, वो भी जान लो तुम किस तरह से करते हैं कि two x minus three is equal to seven है, तो हम क्या करेंगे, add plus three in both side. इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है कि हमें क्या करना है, जो हमारी वेरिएबल वाली साइड है ना, उसको बस वेरिएबल के साथ रहने देना है। उसके अलावा ना तो उसमें आ, कोई और टर्म आएगी ना उसका क्वोशेंट आएगा, बस वो सिर्फ वेरिएबल आना चाहिए। तो मैं ये क्या करने के लिए मैंने देखा यहाँ पे माइनस थ्री है, इसको हटाने के लिए मैं क्या करूँ, क्यों ना मैं इधर भी, अच्छा अगर प्लस थ्री कर रहा हूँ, मुझे हटाने के लिए यहाँ पे क्या करना होगा, माइनस थ्री को हटाना है तो प्लस थ्री करना होगा, ये सभी को एक्सप्रेस हो गया। तो मैं क्या करूँगा, दोनों साइड प्लस थ्री ऐड करूँगा, इस तरह नहीं कि एक साइड कर देंगे, ऐसा नहीं होता बेटा, दोनों साइड करना पड़ेगा इक्वल्स टू के। तो two x minus three plus three seven plus three, three से थ्री कैंसिल आउट हो गया तो टू एक्स हुआ, ये कितना हो गया आपस में ऐड हो गया टेन आ गया, है ना। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे टू का मल्टीप्लाई हो रहा है तो मैं क्या करूँगा, divide two in both side. क्या किया मैंने, divide two in both side किया बेटा, है ना। तो two x divide by two किया, टेन डिवाइड बाय टू किया, कट आउट हुआ तो ये कितना हुआ, एक्स इज इक्वल्स टू, इससे ये कट आउट हुआ तो कितना आया फाइव, इससे कट आउट हुआ, इससे फाइव टाइम्स कट आउट हुआ। ये बात समझ में आ गई बेटा। तो ये होता है अगर मेरा variable is one side given हो तो, है ना, अगर मेरे पास वन साइड वेरिएबल हो तो ये दो मेथड का यूज़ करके हम उसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है बेटा।